नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजय शर्मा और आपका हमारे यूट्यूग चैनल में एक बाफ फिर से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं औरल सम्मुकस फागलिसिस के बारे में यानि की मुग की कम खुलने की विमारी के बारे में दोस्तों मेरे पास अधिकतर लोग की जो काल और मैसे आते हैं उन में से लगबग 80% लोग का यही कहना होता है कि सर मैं बहुत ही करीब आदमी हूँ मजदूरी करके पेट भरता हूँ दोस्तों मेरे यही कहना है कि जो लोग पैसे के तंगी के वैसे इलाज नी करा सकते हैं बहुत ही कम खड़ जाता है दोस्तों इसके साथ मैं कम पैसों का एक खरी लोग चार बताने जा रहा हूँ इसमें ना के बरावर खड़ जाता है यदि इस उपाय को यदि आप कर लेंगे तो मुख के चाले जलन में तो रहत मिलेगी साथ में धिये धिये मौट उपनिंग भी बढ़ेगी तो आप बात करते हैं इस घरे लोग चार के बारे में इस उपाय को आप घर या आफिस कहीं भी कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको करना है कि आपको खाने वाला नारियल तेल ले रहा है नारियल का तेल एक चमत लेकर मुख के अंदर रखें और इसको 15 मिनट तक मुख के अंदर इधर ही उधर घमाते रहें इसके बाद इसको थोग दें यह है उपाई यदि आप दिन में 3-4 बार कर लेंगे तो पहले दिन से ही मुख के चाले और जलन में अराम मिलेगा आप मेंसे बाला खाना भी खासकते हो इसके साथ साथ आप रेगलर करेंगे तो धीर धीर मौट उपनिंग बढ़ती है और मुख का खुलना भी चालू होता है जिनके पास दुपायर के समय एक्सरसाइज करने का समय नहीं है उनके लिए यह अच्छा उपाय है इसके साथ साथ आप कम से कम सुभ़ह और साम दो टाइम 15-15 मिनिट की अगर पाउंट उपनिंग एक्सरसाइज करते हैं तो रिस्वांज दुबना हो जाता है दिन में जब धी आपको मौका मिले मुख के अंदर हवा भरें और छोड़ें इससे मुख की माजपेशियों में लचक आती है और मौट की ओपनिंग बरती है दोस्तों एक्सरसाइज के संबंद में हमने काफी वीडियो बनाए हुए है एक्सरसाइज कैसे करने है एक्सरसाइज करने में सबसे बड़ी साथभानी क्या रखनी है यह सब कुछ हमने अपने यूटूब के चैनल में बताया हुआ है इसके लिए वीडियो देखें और लाब उठाएं इसके साथ यदि आपको कोई अन और जानकारी चाहिए हो जो कि आपको इस वीडियो में ना मिली हो तो कमेंट्स करें हम आपकी क्वारी का रिपलाई अवस्थी करेंगे साथ ही साथ आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेर जरू करें ताकि मेरे चैनल अन लोगों के पास मोचे और जिरूदमन लोग लाब उठा सकें धन्नवाद